नमस्कार दोस्तों, आइए आज 28 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। और मैं इस विषय पे एक नहीं दो तीन वीडियो बना चुका हूँ, हमारे न्यू चैनल पे भी और हमारे पुराने चैनल पे भी, क्यों महिलाओं का राइट पाम देखा जाता है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो इस चीज़ को ही आप सर्च करके यूट्यूब पर देख सकते हैं, हमारी वीडियो आपको मिल जाएगी। तो इनका सवाल इस प्रकार है कि आगे का जीवन कैसा रहेगा और इनके घर में आने से कैसी उन्नति रहेगी और इनका खुद का ये कुछ अपना कर सकती हैं कि नहीं, और हथेली पर क्या अच्छे खराब योग है, इस विषय पर पूर्णतः इनको जानकारी चाहिए। तो निश्चिंत रहें, आपके सारे विषयों को बताया जाएगा वीडियो के माध्यम से। उससे पहले मैं कुछ चीज़ें अपने तरफ से बताना चाहूँगा। बहुत ही खूबसूरत हथेली है। ऐसी महिलाएं हंड्रेड वन परसेंट अपने पति के लिए लक्ष्मी का रूप होती है और इनके घर पे रहने से घर में उन्नति होती है। ये बातें स्पष्ट रूप से मैंने इनको हस्बैंड, इनके हस्बैंड को कहा था जब इन्होंने अपनी वाइफ की हथेली नहीं भेजी थी। तो मैंने ये भी कहा था कि शादी के बाद आपके जीवन के सारे कष्ट खत्म हो गए होंगे, आपके जीवन पे उन्नति आई होगी। और ये बातें शत प्रतिशत सही थी, क्योंकि इनकी हथेली पे ये चीज़ें दिखी है, एकदम दिखी हैं। और ऐसा नहीं बहुत सी हथेली पे मुझे दिखती है तो मैं क्लियरली कह देता हूँ, क्योंकि देखो जो सच्चाई है उसको कहना चाहिए। और हमें, हम हिंदू में हैं, हिंदू सभ्यता या किसी भी सभ्यता में, किसी भी, किसी भी धर्म में आप औरतों का ही रिस्पेक्ट करें, क्योंकि वो काफ़ी ज़रूरी होता है। उन्हीं से कहीं ना कहीं ये धरती है, तो हमें उनका रिस्पेक्ट करना चाहिए। और सबसे पहले चीज़ तो मैं बताऊंगा ऐसा मैंने क्यों कहा, इसका रीज़न क्या था। तो सर्वप्रथम आप देखिए तो इस हथेली को, इस हथेली पर ना आपको फेट लाइन दिखेगा, वो बहुत बेहतरीन अवस्था में। बहुत प्रयास करने के बाद ऐसी पिक इन्होंने मुझे दी है। ये भी बहुत ज़्यादा, बहुत एक्सट्रीम क्लियर नहीं है, लेकिन हाँ काम चलने लायक अच्छी है, मैं चीज़ों को समझा सकता हूँ। देखिए इनकी जो है ना फेट लाइन, ये फेट लाइन देखो, स्ट्रॉन्ग फेट लाइन, आप बस फील करना जो मैं फील करा रहा हूँ। स्ट्रॉन्ग फेट लाइन इनके बृहस्पति तक गई है, उच्चतम अवस्था भाग्य रेखा की। और दूसरी यहीं पर नहीं रुकी, दूसरी दो एक लाइन तो चंद्रमा से आ रही है जो कि आपकी भाग्य रेखा को सपोर्ट कर रही है, दूसरी लाइन भी आपकी चंद्र से आके अटैच्ड हो रही है, और एक यहीं से एक और ब्रांच भाग्य रेखा का निकल गया। ये भी एक बहुत बड़ी बात होती है। दूसरी इनकी देखो तो सूर्य लाइन जो कि वी नुमा आकृति बना दी, इनके सूर्य क्षेत्र पर चली गई, ये भी कोई नॉर्मल बातें नहीं है। तीसरी इनकी मंगल क्षेत्र से एक रेखा यहाँ ऐड हो गई और ये की रेखा यहाँ भी चली गई, ये भी बहुत बड़ी बात है। और स्ट्रॉन्ग बुध रेखा मतलब गजब, स्ट्रॉन्ग बुध रेखा हथेली पर और जीवन रेखा पर, यहीं पर चीजें नहीं रुक गई, आप चीजों को और देखो। जीवन रेखा पर स्टार्टिंग फेज से प्रोग्रेस लाइंस और कंटिन्यू बेसिस पर प्रोग्रेस लाइन बनी हुई। इस केस में व्यक्ति को फल नहीं मिलेगा ये तो संभव ही नहीं है।
ऐसे लोग जिस पर भी डिपेंडेंट रहते हैं, अगर ये महिला है और ये डिपेंडेंट है अपने हस्बैंड पर और इनके हस्बैंड इनका मान सम्मान कर रहे हैं, मैं लिख देता हूँ किसी पेपर पर, साइन करा लो हमारे से, घर में उन्नति होते हुए ही नजर आती है, नो डाउट। लेकिन एक वर्ड मैंने यूज़ किया कि आपको सम्मान करना भी उचित है, ईमानदार रहना भी उचित है। तो आपके हस्बैंड के लिए कि आप हमेशा अपनी वाइफ, अपनी माता बहनों के साथ ईमानदार रहें, उनका केयर करें ताकि आप भी फल के बागी बन पाए। चलो आप लोग के ही सोच से मैं एक बात बताता हूँ, कोई भी लोग अपने स्वार्थ से कार्य करता है। आप पैसे के पीछे क्यों जाते हो? क्योंकि आपको पता है पैसे के बिना कुछ नहीं होगा। आपकी कंफर्ट, आपकी ऐशो आराम की ज़िंदगी, आपके नौकर चाकर, सब चीज़ कहीं ना कहीं धन से आती है। तो जब आप धन के पीछे इतना जाते हो तो धन लाने का अगर मैं कोई वजह बता रहा हूँ तो उसको क्यों नहीं करोगे? तो सबसे पहला कि लक्ष्मी की पूजा करते हो तो पहले अपने घर की लक्ष्मी की पूजा करना सीखो, उनकी इज्जत करना सीखो। नहीं उन्नति होगी, हो ही नहीं सकता, संभव भी नहीं है। मैं बोल रहा हूँ एकदम कंफर्म, एक नहीं हजार एग्जाम्पल मेरे पास है। मैंने जिनको भी बताया, जिनने भी किया, जो भी अपने घर में अपनी औरतों माता का इज्जत करते उनके घर में उन्नति होती है। अब देखो, अब इसको अदरवाइज में मत लेना, मैं आपके भलाई के लिए ही बोल रहा हूँ। चलिए, तो इस केस में उन्नति होते ही होते, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं, बेहतरीन योग है। एक एक करके सारे विषयों पर चर्चा करूंगा। इनका सवाल था आगे का ज़िंदगी कैसा रहेगा। तो देखिए, ज़िंदगी तो आपकी बहुत ही खूबसूरत दिख रही है। अभी आपके 28 इयर्स की, वहीं 27 में एक प्रगति भी थी, एक तकरीबन 32 में भी है और कंटिन्यू बेसिस पे आगे ये बढ़ी है। 32 में है, 45 में है, फिर तकरीबन आपके 60 इयर्स के राउंड, 55, 57 के राउंड है, फिर तकरीबन आपके 62, फिर तकरीबन आपके 67, मतलब कंफर्म आपकी प्रोग्रेस लाइंस बनी हुई है। तो इस केस में व्यक्ति को फ़ायदा कोई विशेषतम राहुल लाइन के बिना, तो आपकी स्थिति भी अच्छी है और जीवन रेखा की भी स्थिति बहुत कमाल की है और हथेली पर भी स्थितियाँ अच्छी बनी हुई है, उस पर भी मैं भी विचार करूँगा। तो आपका जीवन एकदम मज़े में निकल जाएगा और घर पे उन्नति होगी जब तक आप घर में रहोगी, और स्ट्रांग आपकी प्रॉपर्टी का योग है, घर मकान बनाने के भी योग है, बिजनेस प्रोस्पेक्टस से भी ये स्थितियाँ काफ़ी अच्छी मैं देख पा रहा हूँ। तो इस केस में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आपके घर में जब तक आप रहोगी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, बाकी अभी मैं इनका जनरल एनालिसिस करूंगा। इन्होंने जो मुझसे पूछा है उसका तो मैं कवर करूंगा ही करूंगा, आगे भी जो इन्होंने नहीं पूछा उसको भी मैं कवर करूंगा। तो सर्वप्रथम पाम के शेप को देखूंगा। स्क्वायरस है तो मध्य मेज का सफलता, और दूसरी ग्रहों में स्ट्रेंथ है। इनके पाम के लेंथ को देखते हुए, इनके पाम की ब्रेथ को देखते हुए, इस पाम के सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है और राज्यों कारक अवस्था है। 60% राज्यों का फल आ रहा है। इंसान का जीवन ऐसो आराम में बीतता है। अब दूसरी चीज़ है स्ट्रांग समझदारी के लोग, स्ट्रांग समझदारी के लोग। इस केस में अगर मैंने शुरू में कुछ कहा तो उसकी कुछ वजह होगी। पॉजिटिव योग ज़्यादा दिख रहे हैं महिलाओं के हथेली पड़ना तो दिल खुश होता है, क्योंकि ऐसी महिलाएं अच्छी होती है आपके घर के लिए भी, जहाँ भी इनका पैर पड़ेगा तो काफ़ी शुभ संकेत माना जाएगा। तो काफ़ी समझदार भी हैं, जल्दीबाजी में कोई निर्णय नहीं, सोच समझ के निर्णय लेना और समझदारी से कार्य को करना, इस चीज़ का भी परिचय आपकी हथेली करा रही है।
अब उसके बाद का मैं देखूँ तो इनकी स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रही है। थंब काफ़ी स्ट्रांग है, ये काफ़ी स्ट्रिक्ट पर्सनैलिटी के हैं, strict in the sense of कि अपने बात पे रहने वाली, अपने कार्य को ईमानदारी के साथ, सहजता के साथ करने वाली, ये व्यक्तित्व का परिचय ये थंब करा रही है। और दो लाइन्स है बेसिकली, तो ये लोग ज़्यादा किसी पर डिपेंडेंट रहना पसंद नहीं करती। हाँ, ये कोशिश करती है कि मैं भी कंट्रीब्यूट करूँ, चाहे वो कार्य करके हो या कमा के हो, तो बहुत ही स्ट्रांग है। दूसरा इनकी देखो तो कुछ हल्की फुल्की ना अंदर से ये कुछ लाइंस जो है ना नर्वसनेस इंडिकेट करती हैं, कुछ समस्या आ जाएंगी तो घबराहट होने की समस्याएं दिखाती हैं, बट ऐसी भी कुछ स्ट्रांग नहीं है कि आपको बहुत दिक्कत कर दे, चूँकि आपकी माइंड रेखा काफ़ी स्ट्रांग है। इस केस में इसकी ज़्यादा दिक्कतें नहीं आती, लेकिन कभी-कभी कुछ घबराहट की समस्या हो सकती है इस केस में। यवा आकृति है, सपोर्ट इनको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा और डिज़ायर्स की एक लाइन है, तो ऐसी महिलाएं सदैव अपने घर के लिए सोचती है, हमेशा इनका थिंकिंग रहता है कि मैं ऐसा क्या कार्य करूँ या मेरे द्वारा कोई गलती ना हो जो कि मेरे घर पे दिक्कतें आए। बहुत अच्छा। और थंब तो शानदार आपका है ही, सम्मान की रक्षा भी आप ईजी वे में कर पाएंगी। समझदारी के लूप बहुत ही उम्दा, बहुत ही अच्छी। इस केस में ऐसे व्यक्ति काफ़ी समझदार, समझदारी से अपने कार्य को करने वाले होते हैं। दूसरा मैं देखूँ तो खड़ी लाइंस, तो इस केस में व्यक्ति काफ़ी ईमानदार और काफ़ी दिल के अच्छे। ऐसे लोग का दिल जो होता है ना एकदम पानी की तरह साफ, इन लोगों के दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, कोई मैल नहीं, हमेशा अपने कार्य की तरफ ध्यान देना और अपने कार्य को भगवान समझ के पूजा करना, बहुत अच्छा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरी इनकी देखो तो ये कुछ गैप है ना, ये थोड़ा खर्च करवाएंगे, लेकिन चूंकि बृहस्पति की उच्चतम अवस्था, बृहस्पति की प्रबलतम अवस्था, खर्च भी ऐसी महिलाएं अपने ऊपर करना ज़्यादा पसंद करती है, अपने परिवार के ऊपर। अपने ऊपर कहने का संबंध है अपने पारिवारिक दृष्टिकोण से। बहुत बढ़िया। फिर देखिए इनके हथेली पर यहाँ से दबाव है, यहाँ से झुकाव है, तो ऐसे में ना धार्मिक आस्था काफ़ी अच्छी दिखती है। ऐसे इंसान पूजा पाठ की तरफ ध्यान देते हैं और अच्छे कर्म की तरफ ध्यान देते हैं, क्योंकि अगर आपकी भक्ति ईश्वर में होगी ना, अपना सब काम करो। मैं ये नहीं बोलता कि सब काम छोड़ के आप ईश्वर में लग जाओ, नहीं, मैं बोलता हूँ अपना सब कार्य करो आप, लेकिन साथ साथ उनके लिए भी श्रद्धा रखो। वो जो कह के गए हैं, जैसा इंसान वो देखना चाहते हैं आपको, जैसे इंसान की कल्पना उन्होंने की थी, जो आप भगवत गीता में पढ़ो या कहीं और से भी पढ़ लो, या बाइबल पढ़ लो, या कुछ भी पढ़ लो, तो आपको वैसा बनना है। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अगर आप हिंदू धर्म से हैं तो आपको ज़रूर भगवत गीता पढ़नी चाहिए, ज़रूर पढ़नी चाहिए। हिंदी में भी अवेलेबल है, हिंदी और इंग्लिश में भी अवेलेबल है, तो इसको तो आप ज़रूर ही पढ़ें। अगर आप हमारा सजेशन मानना चाहते हैं तो थोड़ा आप में सुधार आएगा, जो भी आप में कमियां हैं। मैं पूरे दुनिया का हथेली तो नहीं देख रहा हूँ ना, लेकिन मेरे वीडियोस को बहुत लोग सुन रहे हैं, तो मैं एक आपको उत्तम सजेशन देना चाहता हूँ कि आप ज़रूर भगवत गीता का पाठ करें, उसको पढ़ें, समझें, उसमें क्या चीज़ें लिखी गई हैं। आपके जीवन के कलेश को दूर करने हेतु बहुत ही अच्छा उपाय है। जो इस चीज़ को कर सकते हैं उसको तो आप अवश्य करें। अगर आप हमें गुरु मानते हैं, आप जानते हैं कि मेरे द्वारा कुछ अच्छी बातें बताई जाती हैं, या आपको हमारे पर ट्रस्ट है कि मैं जो बताऊंगा वो अच्छा है, लेकिन मैंने एक वर्ड यूज़ किया आप शुरू में कि आप मुझे गुरु मानते होंगे तब, अगर आप मुझे कुछ और मानते होंगे तो उसकी बात मैं नहीं कहूँगा फिर। लेकिन आप, आप अगर मुझे गुरु मानते हैं तो गुरु की बात मानोगे तो कभी कष्ट में नहीं रहोगे। एकदम एक बार पढ़ें आप, बहुत फ़ायदा होगा आपको। अब देखो, सबकी मानसिकता मैं चेंज नहीं कर सकता, वो किसी के अंदर क्षमता नहीं है। सब लोग कुछ कुछ मन में बातें बता के रखते हैं। और देखो, मैं किसी को गलत भी नहीं कह रहा हूँ, परिस्थितियाँ होती हैं जीवन की, और मैं इस चीज़ को बहुत ही आसानी से समझता हूँ। क्या है ना, मैं कभी किसी को गलत नहीं कहता, मैं ये कहता हूँ कि वो आपकी परिस्थिति है, उसको आप खुद भी चेंज कर सकते हैं। मान लो किसी की राहु लाइन में प्रॉब्लम होगी, किसी की बुध फिगर नीचे होगी, तो मैं उस इंसान को गलत नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि वो आपका समय का तकाजा है, आपके जीवन पर तकलीफें आ गए। लेकिन अगर आप उसको प्रयास करेंगे सुधारने का, तो मेरा वीडियो आप तक पहुँच रहा है या किसी और ज्ञानी पर्सन का वीडियो आप देख रहे हैं। मैं अपने आप को ज्ञानी नहीं बोलता, मैं तो बस सीख रहा हूँ, मैं बस आपको बता रहा हूँ कि और भी किसी सीखने वाले का आप, क्योंकि कोई, कोई पूर्ण नहीं है, किसी में पूर्णता नहीं है, क्योंकि कोई हो ही नहीं सकता, इंसान में उतनी क्षमता नहीं है कि वो पूर्ण हो जाए, सब सीख रहे हैं। तो जिस भी इंसान की आप वीडियो देख रहे हैं, जिस भी इंसान की बातें आपको समझ में आ रही है, तो कहीं ना कहीं आप कोशिश करिए कि आप उसको मानें, क्योंकि आप सोचो आपका बुरा समय आप उसकी वीडियोस देख रहे हैं या फिर आप उसकी बातें सुन रहे हैं, आपको उससे कुछ बेनिफिट हो रहा है या कुछ आशा की किरण जग रही है, तो ये भी तो एक भगवान का मिलाया हुआ एक, एक भगवान आपको मिलाना चाह रहे हैं, या भगवान आपको बताना चाह रहे हैं, या भगवान आपसे कुछ करवाना चाह रहे हैं कि देखो मैं आपको मौका दे रहा हूँ, आप करो, प्रयास करो, आप भी ठीक हो सकते हैं। लेकिन सर्वप्रथम उनकी बातें आपको समझ में आनी चाहिए। और देखो मैं क्या है ना, मैं जैसा इंसान हूँ, मैं वही कोशिश करता हूँ कि मैं ऐसी बातें करूँ कि वो सबके बात समझ में आए, क्योंकि आजकल का समय ऐसा है ना, कोई किसी को बुड़बक नहीं बना सकता, पॉसिबल ही नहीं। अगर कोई किसी को बोल रहा है वो ठग रहा है, वो ये कर रहा है, तो ये तो अनुचित बात है। इंसान बहुत समझदार है और कोई किसी को बेवकूफ़ नहीं बना सकता। बात यहाँ ये होती है जिससे आप कनेक्ट होते हैं ना, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कनेक्शन ज़रूरी है। कनेक्शन कैसे होता है कि आपको उनकी बातें समझ में आ रही है कि नहीं। एक इंसान होते हैं कि समझना चाहते हैं, एक इंसान होते हैं कि समझना नहीं चाहते हैं। दो तरह के व्यक्ति होते हैं। तो मैं उन व्यक्तियों की बात कर रहा हूँ जिनको समझने में और सुधरने में और अपने जीवन पे उन्नति करने में इंटरेस्ट है, उनकी बातें मैं कर रहा हूँ। और जिनको इंटरेस्ट नहीं है तो हर एक तरह के इंसान है, मैं कुछ नहीं कर सकता। जिनको इंटरेस्ट है सुनने में, समझने में, करने में, वो हमारी बातें माने और गीता का पाठ ज़रूर करें। भगवत गीता आप ज़रूर पढ़ें, आपकी सारी इंद्रियाँ खुल जाएंगी, आपको भी जीवन पर काफ़ी अच्छे सुधार देखने को मिलेंगे और आप भी कहीं ना कहीं आगे बढ़ने की तरफ अग्रसर होंगे।
सर्व धर्म में बाइबल होता है, जैसे आपके बाइबल भी आप पढ़ें, सब सबके धर्म में कुछ होता है, जैसे कुरान है, तो सब चीज़ का आप करें, सबके धर्म की मैं बात कर रहा हूँ। आप होली बुक ना, जो शुद्ध बुक है, जिसको पढ़ के हमको सीखते हैं, सीखेंगे, उसको आप पढ़ें, काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। तो इनकी बृहस्पति की फिंगर जो है ना, ये बैंड कर रही है सैटर्न की तरफ। देखो मैं एक चीज़ और इसको अदरवाइज मत लेना, मैं ये नहीं बोल रहा कि आप उसको दिन भर पढ़ते हैं, लेकिन एक बार एटलीस्ट आप ज़रूर पढ़ें। क्या है ना, करके मज़ा देखो, फिर पता चलेगा। करो, एक बार प्रयास करो, पढ़ो। और हर एक समझदार व्यक्ति, हर एक सक्सेसफुल व्यक्ति वो इस बुक को ज़रूर पढ़ते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ ना, मैं तो बहुत का हाथ देखता हूँ ना, और मैं लोग मेरे से बहुत सी बातें शेयर करते हैं ना, तो मेरे मुख से कुछ बातें अगर निकल रही है, मैं अधिकारी का भी देखता हूँ, डॉक्टर का भी देखता हूँ, इंजीनियर का भी देखता हूँ, बहुतों का देखता हूँ, तो मेरे मुख से अगर बातें निकल रही है ना, तो मैं यूँ ही नहीं बोल रहा हूँ, बहुत बड़ी बात हो, बोल रहा हूँ मैं। और इसलिए मैंने आपको कोई बहुत ज़्यादा ये नहीं दिया कि आपको कोई बहुत टफ टास्क दे दिया। मज़ा आएगा आपको पढ़ने में, मज़ा आएगा ज़िंदगी को समझने में, मज़ा आएगा आगे बढ़ने में। मैं लिख के देता हूँ, स्टाम्प पेपर में से साइन करा लो आप, मज़ा आ जाएगा। फिर मुझे ही धन्यवाद करोगे, गुरुजी ने बहुत बड़ा और बहुत अच्छा बात बताया। चलिए, तो इनकी बृहस्पति फिंगर बैंड कर रही है सैटर्न की तरफ, तो इसका मतलब है कि आपकी धार्मिक आस्था काफ़ी अच्छी रहेगी और सैटर्न और सन में अटैचमेंट, तो कैलकुलेटिव तरीके से जीवन को आप जिएंगी। और सबसे बड़ी बात है इस केस में कि ऐसे व्यक्ति ना बहुत ही नियमित रूप से अपने ज़िंदगी को जीते हैं। एक महिला ही होती है, एक ऐसी भी महिलाएं या पुरुष होते हैं जो बेफजूल के खर्च पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, कोई कैलकुलेशंस नहीं होता। ऐसे लोग जो होते हैं ना, कैलकुलेशंस पे ज़्यादा कार्य करना पसंद करते हैं। फिर देखिए इनके हथेली पर बुध फिंगर भी बड़ी है, तो इस केस में आप अपनी बातों को समझा पाएंगे ईजी वे में। और आप अपनी बातों को कब समझा पाते हो, दो केस होती है। पहले तो आप खुद समझते हो उसको बहुत अच्छी तरीके से, और दूसरा होता है कि आप समझ के भी नहीं समझा पाते हो। तो इस केस में वो बातों को समझेंगे भी और अच्छे तरीके से समझाएंगे भी। बहुत अच्छा। दूसरी अभी मैं देखूँ तो इनके हथेली पर बृहस्पति, तो बृहस्पति इनकी अच्छी है। इस केस में ऐसे महिलाएं काफ़ी फैमिलियर होती हैं, परिवार इनके लिए इनका सबसे बड़ा धन होता है, और परिवार का सेवा करना, परिवार को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करना इनकी एक मानसिकता होती है। और इनकी देखो तो स्क्वायर्स बनी हुई है, तो इस केस में ऑथोरिटी पोस्ट की प्राप्ति होती है, नहीं तो इस स्क्वायर से इनके हस्बैंड को धन लाभ होता है। और यहाँ पर से कुछ लाइन्स है, इस केस में परोपकार बाय नेचर रहते हैं। और मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि मैं कोई भी हथेली देखूँ तो मुझे ये लाइन दिखे, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप में वो फीलिंग्स रहेगी ना परोपकार वाली, अच्छे कर्म वाले, तो मुझे अच्छा लगता है। मुझे अच्छा लगता है कि कुछ बहुत ऐसे ज़रूरतमंद पर्सन है जिसकी आप मदद कर सकते हैं। फिर देखिए इनके हथेली पर दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती, और दूसरा इनकी मेहनत का फल भी इनको मिल रहा है फिफ्टी परसेंट के अराउंड, नो डाउट। और जीवन सॉरी भाग्य रेखा बहुत ही उम्दा उम्दा अवस्था में एक तो आपकी जुपिटर तक गई है तो इस केस में लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं है, भाग्य का आपको कोई परेशानी नहीं है, बहुत कुछ आपको मिलेगा भाग्य से, बहुत कुछ मिला भी, आगे भी बहुत कुछ मिलेगा, निसंदेह, भाग्य की कोई कमी नहीं है, आप इस भाग्य से आपके हस्बैंड को भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, बहुत स्ट्रांग फेट लाइन, और इनकी लाइन ऑफ एजुकेशन काफ़ी प्रबल, काफ़ी अच्छी, तो बेसिक नॉलेज भी कोई कमी नहीं है। यहाँ पर से भी एक देख लो, ये चूंकि एक सूर्य रेखा का ब्रांच है, ये लाइन ऑफ एजुकेशन ये दो दो बनी हुई है, तो इस इन लोगों की बेसिक नॉलेज जो होती है ना, इसमें कोई प्रकार की कमी नहीं होती है, बहुत ही समझदार, पिता की संपत्ति या पति की संपत्ति का अच्छा साथ, और सूर्य रेखा इतनी प्रबल है ना, ऐसी महिलाएं अगर प्रयास करें तो जॉब कर सकती हैं। अगर किसी परिस्थिति की वजह से, चूँकि पारिवारिक परिस्थिति परि-, स्टार्टिंग फेज में थोड़ी ख़राब रही होगी इनकी, किसी परिस्थिति की वजह से अगर इनकी पढ़ाई में कुछ दिक्कतें आ जाएं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अधिकारी बनो तो आप पढ़ के ही बनो, मतलब अधिकारी का सुख आपको मिले तो वो पढ़ के ही मिले। ऐसे भी आपके हस्बैंड के द्वारा भी मिल सकता है, जैसे वो बहुत बड़े बिजनेसमैन बन जाएंगे, आपका जीवन मज़े में बीतेगा। और सूर्य रेखा रहने से आपकी एक्यूरेसी, और वो एक्यूरेसी आपके खाने बनाने में भी दिख सकती है, वो एक्यूरेसी आपके घर को संभालने में भी दिख सकती है। तो ये सूर्य रेखा ना यहाँ पर ये डिनोट कर रही है कि इस रेखा से आपके पति को बेनिफिट, वो ऐसा कार्य करेंगे कि आपका जीवन सुख में बीते। दूसरा, आपकी एक्यूरेसी अच्छी है, आपसे खाना अच्छा बनेगा, आपसे घर अच्छा संभलेगा और आप काफ़ी समझदार हैं। दूसरा देखो तो शुद्ध बुद्धि अच्छी, तो इस केस में भी ऐसी महिलाएं काफ़ी समझदार होती हैं। खड़ी लाइंस है तो इन लोग को मैनेज करने आता है। ये लाइंस जो है ना मैनेजेबल कैपेबिलिटी को इंडिकेट करती है। और इस केस में अगर आपके द्वारा कोई व्यापार किया जाए या आपके नाम से कोई व्यापार किया जाए तो उसमें काफ़ी बेनिफिट होते हुए नजर आएगा, नो डाउट। सूर्य भी अच्छी है, बुद्ध भी अच्छी है, समझदारी और विवेक दोनों ही बहुत पूर्ण है। मतलब कोई भी कार्य समझदारी से तो आप करती ही करती है और काफ़ी काम भी है, काफ़ी विवेकवान भी है आप। फिर देखिए इनके हथेली पर ये मंगल, ये मंगल भी काफ़ी अच्छी है, तो व्यक्ति काफ़ी एनर्जेटिक, अपने कार्य को ये लोग एनर्जी से करना पसंद करते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। और मंगल अच्छा रहे तो रोग बीमारी से भी जल्दी ये लोग नहीं जूझते, जीवन भर एकदम स्वस्थ में बीतता है और जल्दी कोई मानसिक टेंशन भी नहीं आती। अगर आपको कोई बीमारी नहीं होगी, आप स्वस्थ रहोगे तो कहाँ की मानसिक टेंशन जल्दी नहीं आती। हाँ, अगर माइंड रेखा पर कोई विशेषतम डिस्ट्रैक्शन हो जाए तो वो अलग बात है, बट इस केस में नहीं आएगी, इनकी हथेली जैसे बता रही है। चंद्रमा अच्छी है तो काफ़ी शांत दिमाग की और शांति से अपने कार्य को करने वाली। चंद्रमा का कर्व है और उभार भी है और ये लोग रियल ज़िंदगी जीना पसंद करेंगे, ज़िंदगी रियल ज़िंदगी में ये लोग रहेंगी और ये काफ़ी अच्छी व्यक्तित्व के है, शानदार है। और दूसरा, एक घर से दूर की यात्राएं या विदेश यात्राएं के भी योग बन रहे हैं, हो सकता है आने वाले समय में आपके योग बने। और चंद्रमा अच्छा है तो फिर खाना आपके हाथों से बहुत ही अच्छा बनता है और इनके हथेली पर व्यापार के काफ़ी अच्छे योग डेवलप कर रहे हैं, तो इनके नाम से व्यापार कराना या ये खुद का पर्सनल व्यापार भी अपना कर सकती है, इनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा।
फिर देखिए इनकी एक फ़िश बनी हो तो आकस्मिक धन लाभ, या तो इनके भाग्य से इनके हस्बैंड को। काफ़ी अच्छा आकस्मिक धन लाभ की स्थिति मैं देख पा रहा हूँ। शुक्र अच्छा है, शुक्र मध्यम स्तर में। तो ये जीवन भर सोचने की आवश्यकता नहीं है, लाइफ मज़े में जाएगा और लग्जरी के काफ़ी अच्छे लाइंस बने हुए तो, तो आपको मिलेगा ही मध्यम स्तरीय। और ये मनी के भी लाइंस है तो उसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये नॉर्मल नॉर्मल इंडिकेशन है, इसका कोई विशेषतम नहीं है। कोई हाँ प्रारंभिक समय में स्थितियाँ थोड़ी डमाडोल थी, पर उसके बाद से कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी आपके जीवन के, आपके बाईसवें वर्ष के बाद कोई परेशानी वाली बात मैं नहीं देख रहा था, क्योंकि बाईसवें में एक बड़ी प्रगति के योग थे। और मंगल भी इनके ज़बरदस्त है तो एनर्जी बहुत अच्छी है, रोग बीमारी से लड़ने की क्षमता बहुत अच्छी। हाँ थोड़ा आप सोच सकती हैं चीज़ों को, ज़्यादा दिमाग में बातें चल सकती है, इसका मैं उपाय दे दूंगा। दूसरा शुक्र भी इनके काफ़ी अच्छे, तो लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं है। शुक्र इनका मध्यम में है लेकिन इतना प्रबल है और ऐसी स्थितियां हथेली पर है कि इनके जीवन में सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मध्यम स्तरीय लग्जरी का सुख इनको मिल जाएगा। मंगल रेखा अच्छी है तो रोग बीमारी से ही आपको बचाएगी और मंगल तो खतरनाक है। जीवन रेखा बहुत ही प्रबल, बहुत कमाल की है। तो ऐसे व्यक्ति का आयु 75 ईयर प्लस, आयु में कोई प्रकार की परेशानी नहीं है। कंटिन्यू बेसिस पे इनके तरक्की के योग बने हुए हैं। एक आपकी तकरीबन 22 में थी, एक तकरीबन 28 में थी, फिर एक तकरीबन आपके 32 में थी, 32 33 में थी। ये तकरीबन आपके थर्टी थर्टी फोर ईयर्स की आयु में थी। फिर आगे भी इनकी बनी हुई है 45, फिर आगे भी इनकी बनी हुई है 55, मतलब इनकी नहीं 52। तो इनकी प्रगति मेन कहने का मतलब है ना, इनकी प्रगति कंटिन्यू बेसिस पे बनी हुई है। 36 वर्ष में भी एक बड़ी प्रगति के योग में देख पा रहा हूँ, एक 28 वर्ष में तो थी। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, जीवन रेखा भी स्मूथ है, कोई राहु लाइन का कट नहीं है, मतलब कंटिन्यू। और विदेश से धन लाभ होगा या विदेशी यात्रा आपकी होगी, ये कंफर्म वाली बात है। माइंड रेखा हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, दिल दिमाग की काफ़ी तंदुरुस्त, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। माइंड रेखा ज़बरदस्त है, बली, बहुत शानदार व्यक्तित्व है आपका, दिमाग बहुत तेज है। और हार्ट लाइन पर ना ये यव बनते बनते बच गया, ईश्वर की कृपा थी। हाँ स्टार्टिंग फेज में थोड़ा यव था, कुछ दबाव या कुछ पारिवारिक टेंशन आई होंगी तकरीबन आपके जीवन के बीसवें वर्ष के आयु तक, उसके बाद से स्थितियाँ सामान्य है। दिल के काफ़ी स्ट्रांग है और सैटर्न तक गई हुई, इवन जुपिटर तक, तो परिवार से काफ़ी प्यार करने वाली, सम्मान करने वाली। और ये यव नहीं बन पाया, ये खुशी की बात है, नहीं तो इसका परेशानी होता। स्टार्टिंग में एक यव था जिसमें थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम्स आया होगा, थोड़ी दबाव रही होगी, लेकिन वो बीस वर्षों के बाद खत्म होते हुए नजर आ रही थी। इनकी जो भाग्य रेखा है वो जब बहुत ज़बरदस्त है, तो ऐसे व्यक्ति को ऐसे भी सोचने की आवश्यकता नहीं है। बीनुमा आकृति भी बनी हुई है। इस केस में इनके भाग्य के द्वारा तो फायदा होता ही होता है। एक तो भाग्य रेखा अच्छी, दूसरी सूर्य रेखा बली, तीसरी बुध रेखा, मतलब कमाल के योग है। इनके हस्बैंड को तो बहुत बेनिफिट आएगा इससे। मनी ट्रायंगल भी बनी हुई है, ऐसी महिलाएं पैसे बचाने वाली, धन भंडार भी है, ऐसे धन पैसे जमा करने वाली भी होती है, मतलब गजब गजब के तीनों लाइन्स हैं। तो करोड़ों के टर्नओवर तो इनके हस्बैंड का ज़रूर हो जाएगा, निसंदेह, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और बहुत बेहतरीन, और इनके द्वारा भी व्यापार करना उचित रहेगा। भाग्य रेखा भी कंटिन्यू बेसिस पे बनी हुई है, यहाँ से भी आप देखो स्ट्रॉन्ग फेट लाइन, और यहाँ पर से भी देखो सीधी एक लाइन खड़ी है। तो इस केस में व्यक्ति को भाग्य का बहुत ही उच्चतम साथ मिलता है। मतलब सारे योग पॉजिटिव वे में जा रहे हैं। हाँ, इनके द्वारा व्यापार करा सकते हैं। एक मनी ट्रायंगल भी बनी हुई है, इस केस में ऐसी महिलाएं पैसा जमा करने वाली होती हैं। बहुत अच्छा हथेली है। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श चाहते हैं तो हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।